जी नमस्कार स्वागत है आपका हालो जी नाम बताईए कहां से बात कर रही है जी मैं पंजाब से पथानपोर्ट के फासर पथानपोर्ट से बात कर रही हूं नाम क्या है आपका सुलोचना रानी जी सुलोचना जी सवाल कीजी अपना हां जी बोलिये जी नमस्कार जी जी आदाब सुलोजना जी बोलिया आपको यहां पर हकीम साहब सुन रहे हैं जी मैं सुल्जाब से बहुत कर रहे हैं पसान कोड से जी समझ गया आप जी सुलोजना जी आदाब करता हूं आपको आदा वर्ज अपर सवाल बताएं जी के एज बताईए एज अच्छा मेरी हम उमर हैं आप को कोई परिशानी की बात नहीं इस उमर में तकलीफ हो सकती है किसी को भी यह कोई बड़ा रोग भी नहीं है अगर आप उसका सही इलाज करें और बहुत बार बताता हूं एक ही प्रोगाम में यह बहुत मश्यूर है और बहुत नकली मिलती है बहुत कड़ी होती है असली वाली लेना गौन स्याह यानि काला गौन काला गौन ले लिजे रो मेटेरियल लेना पिसावा बिल्कुल मत लेना और असली लेना नकली मत लेना बिल्कुल भी देखिए यह 100-200 ग्राम खरीद लें इसको पाउडर ब के दूस से यह अच्छे हालात है तो जूस से अगर यह 1200 ग्राम गॉंद आप यूस करते हैं तो खत्म होने से पहले आपकी तबियत अच्छा होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है आलोग गुडगाओं से हमारे साथ स्वागत है आपका आलोग जी सवाल कीजिए नमस्कार जी नमस्कार जी अधाप अच्छी मेरे नाम अलोग है मेरी उम्र है 40 साल अच्छी मेरे शरीर में शीवरिंग रहती है अच्छा ठंड लगती है अच्छा ठंड लगती है तो और बीवीज रहता है जैसे तो उस केसे मुझे क्या करना चाहिए और क्या मुस्का लेना चाहिए यह अभी शुरू हुआ या पहले से है यह में दो तिन साल से मैसूश कर रहा हूँ च्छी कि अच्छी अच्छी अखरोट रोजाना तोड़िए अपने घर में छिले मतला ना उसमें थाकत कम होती है और दस किश्मिश दो अखरोट दस किश्मिश रात को सोते वक्त चबाके खाके सोया करिए और अपने घरवालों से मेरी तरस से कहिए कि मुझ की दाल से बनी भी सबजिया हलवे खिचली खूब खिलाया करें आपको मुंकी दाल का इस्तेमाल जादे करें तो आपका ठीक होना मुम्किन है चलिए इसी के साथ नेक्स्ट कॉलर है विनोद दिल्ली से हमारे साथ स्वागत है विनोद आपका नमस्कार जी नमस्कार अदाब इस बताईए उनकी है अच्छा देखिए जहां फंगस हुआ है वहां तो कोई तेल तो जरूर लाया करें जो भी उनको पसंद हो जैसे नारियल का तेल चमेली का तेल या कुछ भी नहीं तो राही का तेल लगा लें सर्सों का तेल यह जरूरी है क्योंकि यह इसकिन डिजीज है तो एक मैं आपको नस्का बताता हूं और लेकि छैसो ग्राम अलसी ले लीजे अलसी आपकी पत्नी जानती होंगी अलसी को हलका सा भून के बतल से बाहर निकाल लीज और एक नमक आता है उसे कहते हैं नमक कलोंजी या एस्टेक कलोंजी का सत होता है वो जिसे साइंस की जबान में एस्टेक कहते हैं और हम लोग आसान जबान में गाउंवाली जबान में नमक कलोंजी कहते हैं तो इसको इसमें मिला लीजे और तीन चार ग्राम रोजाना एक म अपकी पत्नी का ठीक होना मुमकिन है चलिए नेक्स्ट कॉलर है रचना हमारे साथ स्वागत है रचना आपका अपकी अमरी अपकी अपकी जयतके और स्वाइब थी यह अपका। अच्छा बच्छा उम्र बता दी अपनी, सारव दिन चोवी साल, ठीक है, अच्छा देखो, ये नुसका बता रहा हूं, आप लिख लो, आप पढ़ लिके बच्चे हो, पैन कॉपी है आपके पास, पैन कॉपी देख, दिखिए, 100 ग्राम अलसी, 100 ग्राम धनिया, 100 ग्राम सौफ, 100 ग्राम सौट, और 100 ग्राम नमक कलोंजी, कलोंजी का नमक को कहते हैं, नमक कलोंजी, नमक मतलब अस्टेक होता है कलोंजी का, यह इसमें मिला दीजिए, इसका पाउडर बनाएए, और रोज़ाना, एक चमच, तीन, चार ग्राम, खालिया करिए, यह सब खतम ह होते होते मैटेरियल आपको पुरी तरह फाइदा मुमकिन है चले अगली कॉलर है पूजा बिहार से हमारे साथ स्वागत है पूजा आपका नमस्ते पूजा मिस्ता बोल रहा हूं मेरे पती का एस 32 एक है ठीक है थी मैं मुनके ना एडी में क्या कि दर्द रहता है अधाब मैं समझ गया आपके पती मेहंती आदमी क्या आपके पती बहुत अधार बेटा देखो यह दर्द बहुत अच्छा कि आपने फून के लिए दर्द होते हैं और आदमी आपरिशन तक करा बैठता है यह बहुत आसानी से चला जाता है महीने में छेता है और फिर मुद्व तक नहीं आता है किसी को भी एडी में दर्द हो एडीओं में दर्द हो गुट्नों में हो कुष अमर में हो जोडों में हो एक अच्छा नस्खा में बहुत मशूर रहा आ बताता हूं और वो असली लेना, गॉन सिया, यानि काला गॉन मिलता है, असली लेना नकली बहुत मिलता है, कड़वा बहुत होता है, नकली बहुत मिलता है, यह सो दो सो गिराम खरीद लें, और इसका पाउडर बना दें, घर में, रो मैटिजन लेना, पिसा पिसा आया नहीं लेना, और करके लेना कड़वा होता बहुत ज्यादा और महंगा भी मिलता है दस बारार उपर रोज की खुराक होती है दो टाइम की तो इसका पाउडर बना के आप दो चुटकी सुबा दो चुटकी शाम उन्हें खिला दिया करें या फिर गोलियां बना चैने या मटर की बराबर एक ग पार हमसे जुड़िए हमारे कारिक्टर मुसे जुड़िए ऐसी के साथ next caller इकस्रा बात कर लेते हैं जी नमस्कार स्वागत hai आपका सौरप स्वागत hai आपका हां जी हां नमस्कार जी नमस्कार अधाब बताई हां हाकिम साब जी जी फर्माईए हां सर मेरे को बीपी आइस्पर है मेरी ठीक है नहीं समझ मारा बीपी आपकी हाई है कभी हाई होती है कभी लो होती है ठीक है अच्छा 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 वो बड़ा कारगर है, लेकिन आपको खुद बनाना है. आपके पास कौपी पैन है तो अब लिखें. बचे तो असान है, याद भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आपके पास कौपी पैन है तो लिख लिजिए. देखिए, लिबू, लिबू अच्छा वाला. यह जो आप लेते हैं ना पीला पीला काज़ी नीबू जिसे कहते हैं काज़ी नीबू एक लीटर जूस निकालिए अद्रक का एक लीटर जूस निकालिए लहसन का एक लीटर जूस निकालिए और जैतुन का सिर्का एक लीटर खरीदिए अच्छा किसम का, बाहर का, जैतून का सिर्का, ओलिव वेनेगर, जैतून का सिर्का, इन सब को मिक्स कर दीजे, तीन चम्मच सुबा नाश्ते के बाद, तीन चम्मच रात को सोते वक्त, खाने के बाद, पानी से आप ले सकते हैं, ये चार लीटर की जो कॉंटिटी है, खतम ह होते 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 आपकी तबियत कंटॉल में आना मुम्किन है, साथ नेक्स्ट कॉलर है, गुड़ू धूलपूर से हमारे साथ स्वागत है आपका, हाँ, नमस्कार बेजी, आदाव आदाव, भाई बताइए, आप, सर आप से करीज़ दो साल पहले एक सीने में, हलकी सी मस्ता हो गया था, अब वो क्या है कि दीरे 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 थोड़ा सा उसने आकार सा ले लिया है, पर गार सी बन लीए हो, अच्छा तकलीव तो नहीं है, कोई तकलीव नहीं है, कि वो गार सी बन लीए है, अच्छा बाहर को जाहिर होती है, या अंदर की तरफ है, गोश्ट के ठीके ठीके अच्छा इसकी फिकर मत करिए ये डिपॉजिट्स होते है यानि जितने भी लोग हैं हल्दी किसम के उनके होते हैं लेकिन पेट में होते हैं किसी किसी के सीने पर भी आ जाता है तो उसकी बिल्कु पर्वा मत करिए और उसका कुछ वो भी मत करिए इलाज एक घरे कोई मोटी सी रोटी जरा सी बना के जो गरम सी रहे गरम-गरम यहां पर रखके रोजाना रात को सो जाया करें और सुबा को उसको रिमूव कर दें ऐसा करने से भी यह गार्ट ठीक होना मुम्किन है जी नमस्कार स्वागत है आपका जी मैं मुकेश बोल रहा हूं कहां से बात कर रहे हैं मैं रिषी के से बोल रहा हूं सवाल कीजे मेरी डॉर्टर है चार साल की तो उसको वाइबर्थ अटॉपिक डर्मटाइडिस का प्रॉब्लम है अच्छा बेभी एक्जिमा तो उसको हमने अलोपैटिक ट्रीट्मेंट भी दिया क्रीम भी लगाई हैं बहुत बेनिफिट नहीं हुआ तो होमोपैटिक ट्रीट्मेंट से थोड़ा बेनिफिट है तो कोई ऐसा नुसका उसको पूरी स्किन पर रहसे हो जाते हैं जी एज बता दीजे एज चार साल अच्छा देखिए बहुत चोटी बच्ची है आप मेरी बात गौश से सुनिएगा और एक इलाज में आपको बताता हूं देखिए यह जो खाने का सोड़ा है यह आपको लेना है 10 गिराम सिर्फ 10 गिराम 10 गिराम और अलसी जो आपको नहीं पता तो पूछ लेना अपने घर में यह मम्मी से या पतनी से अलसी आती है एक चीज उसको लेजिए 200 गराम 200 गराम अलसी और उसको हलका सा भून ले साफ सूफ करके और हलका सा भून के बाहर निकाल ले और इसको पाउड बनाएं और इसमें दस गिराम ये सोडा खाने का मिक्स कर लें अब इसको क्योंकि ये 210 गिराम हो गया इसको आप 210 गिराम शहद में मिला दीजिए एक पेस्ट बन जाएगा और दिन में तीन बार थोड़ा थोड़ा सा चटा दीजिए जिसे उंगली पर जितना आता है एक चमच का भी चौथाई हिस्सा यानि एक रुपे में चार आने चमच जो है वो उसे सुबा शाम खिलाना शुरू करें मुझे है आपकी बच्ची का अच्छा होना मुम्किन है चली नेक्स्ट कॉलर है ममता हमारे साथ स्वागत है ममता आपका आपका अजी हलो नमस्कार कहां से बात कर दी जी मैं जी सवाल कीजिए अच्छिव सो मस् पहले कि आप जो मेडिसिन बताते हैं वो मेरी ममी रोज लिखती है और डाइरे में रखती है उसका स्वाज में करती है मेरी ममी को एक्षि में ममी का पूछना जाती हूं मेरी ममी के नाभी टल जाता है वो उसका कोई घुरे मिटसा बता सकते हैं इलाज बता सकते हैं तो प्लीज बता दी कि अच्छिए दो इलाज बताता हूं नाभी के और व और अपने हात ऐसे यहां चिपका ले और बिलकुँ सीधे खड़े हो जाएं गुटने ऐसे मिला ले और ऐसे करके आप ओझुकना शुरू करें ऐसे बिलकु जुकते से ले जाएं गुटने नहीं मुड़ने चाहिएं कमर मुड़े और अपने पैर छुने की कोशिश करें अपने पैर छुने की कोशिश करेंगे और चाहे छुए जाएं या ने छुए जाएं लेकिन कोशिश करते रहें दिन में तीन चार बार ये कोशिश करें तो उनकी नाभी ठीक होना मुम्किन है